जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Uttarakhand Police Bharti 2020 के बारे में लेटेस्ट जानकारी, और साथ ही मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि ये भर्ती आपकी कब तक आएगी। और यहां पर दोस्तों कब तक आएगी से मतलब है कि यहाँ पर मैं आपको एक अच्छी खुशखबरी देने वाला हूँ, क्योंकि ये भर्ती आपकी बहुत ही जल्द जारी की जाने वाली है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में एक एक करके पूरी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों मैं जानता हूं कि जब मैंने आपको अभी कहा कि ये भर्ती बहुत ही जल्द आने वाली है तो आप लोगों के मन में आया होगा कि ये बात तो हम काफ़ी दिनों से या फिर कह लीजिए कि काफ़ी सालों से सुनते आ रहे हैं। पर यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आपका बाकी वीडियो में सुनने से और इस वीडियो में सुनने से काफ़ी डिफरेंस होने वाला है और ये आपको आगे चल कर के मालूम भी हो जाएगा, क्योंकि जो जानकारी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ ये आने वाले टाइम पर आपको लगेगा कि हाँ आपने सही जानकारी दी थी। तो यहाँ पर जैसा कि आप सब जानते हो कि उत्तराखंड सरकार आपको काफ़ी लंबे समय से वेट करा रही है इस भर्ती को लेकर के कि ये भर्ती कब जारी की जाएगी, कब इसका प्रोसेस कंप्लीट किया जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर आप यही जानकारी जानने वाले हो। तो यहाँ पर दोस्तों पहले तो मैं आपको बता दूँ कि जो आपके यहाँ पर भर्ती आने वाली है वो आपकी तीन हज़ार पदों पर आएगी, जिसमें कि आपके कांस्टेबल के पद होने वाले हैं। और आपने ये न्यूज़ तो सुनी ही होगी या फिर ये आपने न्यूज़ तो पढ़ी ही होगी जो कि आप यहाँ पर वीडियो में देख पा रहे हो। आप यहाँ से देख सकते हो तीन हज़ार कांस्टेबल की भर्ती की तैयारी। तो ये न्यूज़ काफ़ी पहले की है, पर यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ जिन लोगों ने अभी तक इसके बारे में लेटेस्ट जानकारी नहीं जानी वो आप यहाँ से रीड कर लीजिए। अब बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो एज लिमिट रहने वाली है इसके ऊपर भी काफ़ी सवाल किए जा रहे हैं कि जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो कितनी होगी। तो यहाँ पर अभी तक जो इन्फॉर्मेशन सामने आई है उसके अकॉर्डिंग आपकी एज लिमिट अठारह से बाईस साल के बीच रहने वाली है। पर कुछ कैंडिडेट का मानना है कि ये एज लिमिट बढ़ाई जाए, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट पहले टाइम से वेट कर रही है जिनकी उम्र अब बाईस से तेईस हो चुकी है या फिर इक्कीस से बाईस हो चुकी है, तो उन कैंडिडेट का क्या होगा। तो इस इसको लेकर के भी एज लिमिट के बीच में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और मे भी ये प्रॉब्लम आपको भर्ती के अंदर सोल्व होते हुए दिख जाए, क्योंकि एज पर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपकी एज लिमिट बढ़ाई जा चुकी है जो कि अठारह से तेईस या फिर मैक्सिमम चौबीस की जा सकेगी। इसके अलावा गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग जो छूट दी जाती है S C S T candidate को पाँच साल की जरूर दी जाएगी और ओ बी सी कैंडिडेट को तीन साल की छूट दी जाएगी। ये सिर्फ आपके उत्तराखंड स्टेट के लोगों को दी जाएगी और जो अन्य स्टेट जैसे कि यूपी से इसमें आवेदन करेंगे उनको कोई भी छूट नहीं दी जाएगी, क्योंकि उनको जनरल कैटेगरी के अंदर रखा जाएगा। और क्वालिफिकेशन भी दोस्तों यहाँ पर आपसे आवेदन करने के लिए जो मांगी जाएगी वो आपका इंटरमीडिएट होने वाला है। इसके अलावा जो एग्जैक्ट क्वालिफिकेशन होगी वो तो आपको डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर देखने को मिल ही जाएगी। सैलरी यहाँ पर आपको पाँच हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बीस हज़ार दो सौ, साथ ही आपको दो हज़ार रुपये का ग्रेड पे दिया जाएगा। अब दोस्तों ये तो हुई एलिजिबिलिटी की बात। अब बात करते हैं कि ये भर्ती आपकी कब जारी की जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मेरे सामने आई है या फिर जो मुझे पता चला है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये भर्ती आपकी मार्च के लास्ट वीक तक आ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, मार्च के लास्ट वीक तक आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर देखने को मिल जाएगा और आप वहां से आ, इसका जो फॉर्म फिलअप का प्रोसेस है वो जान पाओगे। और वैसे तो दोस्तों जैसे ही इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो जारी होता है और उसमें आपको अप्लाई ऑनलाइन डेट बताई जाती है, तो जो भी डेट होगी उस डेट से आ, मैं आपके लिए वीडियो बनाने वाला हूं जिसमें कि मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो आपको फॉर्म फिलअप के बारे में भी टेंशन करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो तो आपको टाइम टू टाइम मालूम हो जाएगी। पर अगर आप डेट के लिए इस वीडियो को देख रहे होगे कि कब ये भर्ती जारी की जाएगी, तो दोस्तों मैं आपको फिर से बता दूँ, ये भर्ती आपकी मार्च के जो कि अभी चल रहा है इसके एंड तक आ जाएगी। अगर आप बिलीव करोगे तो मे बी आपको अच्छा लगेगा, नहीं तो वैसे तो मेरे मुझे पता है आपके मन में आ रहा होगा कि ये आ, ऐसे ही जानकारी है, कुछ ऐसा नहीं होने वाला है। पर दोस्तों आप यकीन मानिए अब आपका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है। ये कह लीजिए कि आपका इंतज़ार बस समझ लीजिए ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों बस आप थोड़ा भरोसा रखिए और वेट कीजिए, और अगर इसके बाद अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूंगा कि आपको जल्द से जल्द जवाब दे सकूं। तो दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ साथ GyanDev Host YouTube channel को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।